हुलो फ्रेंस नमस्कार मैं हो डाक्डर ओये एन सिंग्ग दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वगत है दोस्तों चलिए आज मैं आप लोग को टेस्टेस्ट्राण हार्मोंस के बारे में बताऊंगा टेस्टेस्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टेश आज मैं अपने इस वीडियो में पूरा डीटेल बताऊंगा इसको जानने से पहले मेरा यह चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि मेरा कोई भी वीडियो बनता है तो आप त टेस्टेस्टुरान का निर्मार जो होता है पूरुस में जो टेस्टिस होता है टेस्टिकुलर होता है उसमें पाए जाता है जिसे हम अंड़कोस करते हैं उसके अंदर जो है टेस्टेस्टुरान हर्मों का निर्मार होता है उसी में पाए जाता है और इसी पे मनुसे का सार पूरुसं जीसे मैं बता दूूध सबसे में इंपॉर्टेंट काम करता है सेक्स भर हर्मों कौण अगर इसकी कमी हो very बहुत ज्यादा नपन सकता भी हो जाती है बीरिकी कमई होने लगती है सक्सुल डेविल्टी होने लगती है कमजूरी होने लगती है और मुखह मैं बता दोस्तु कि अगर जिसके अंदर टेस्टेश्टीज्टन हर्मोंस की कमई होती है उसके दाड़ी जो होते हैं कम होती है बाल जो दाड़ी के होते हैं कम होते हैं मोचे कम होती है और ये सही भरपूर दाड़ीयां मोचे नहीं आपाती है और जो मसल्स होता है वो भी जो है सही से नहीं बन पाता है उनका सरी थुतला होता है उनकी सरी गठीली नहीं हो पाती है बिल्कुल जो इसके अंदर जो है टेस्टेस्टोरान की कमी होती उनकी सरी जो है थुतली होती है उनके अंदर यह उन छमता भी घटने लगती है और इतना ही नहीं दोस्तों बाल बहुत तेजी से ऐसे पूरुस का जो ज़ाडने लगता है जिसके अंदर जो है टेस्टेस्टो पराब्लम्प पाइजाते है जिन में कि अइसी कमी होती है बहुत सारे पूर्सों में नहीं होती है बहुत सारे में low होती है, बहुत सारे में medium होती है, बहुत सारे में high होती है, लेकि किसी में बहुत ज़्यादा कम होती है, तो IC संक्या 1000 में 5 लोग ही होते हैं, medical research के अनुसार, और मैं बता दू कि अगर जिसके अंदर testosterone, जिस पूरुस के अंदर testosterone की कमी होती है, वो हमेशा सु एक ही जगाबाइट करके रहना चाहते हैं, हिलना डूलना नहीं चाहते हैं, सुस्त सरीर पड़ जाती हैं, और कोई काम करते हैं, दोड़ते हैं, तो जल्द ही ठक जाते हैं, बहुत ज़्यादा पसीना भी होता है, और उनकी सरीर बहुत मोटी होती है, थुतली होती है, उनकी सेख्स करने का छमता बिलकुल घर जाती है या तो इच्छा खत्म हो जाती है नहीं मन करता है और पेट भी बाहरğu निकल जाता है ऐसे लोग का जो शरीरीफ ठुतली हो जाती है हभी हड्डीयां कमजोर हो जाता है फोड़ा विखोट लगने पे हड्डीयां वे कमजोर दिखते हैं चलिए मैं तो आपको बता दिया कि क्या क्या लच्छन होते हैं लेकिन मैंने बताया कि हाइपो गोनाडिज्म के कितने कारण होते हैं आपको मैं इस वीडियो में बता दे रहा हूं हाइपो गोनाडिज्म के सबसे पहला कारण है अभिक्सित जो होता है टेस्टिकल्स जो होता है जो अंड़कोस होता है छोटा ही रह जाता है जिसका बहुत ज़्यादा बढ़ता नहीं है तो ऐसे में जो है उसमें टेस्टिस में जो है हार्मोन्स का निर्माड नहीं हो पाता है जिससे की सुकुराडू भी कम बनते हैं तो इस कारण से भी जो है प है दोस्तों की हीमो क्रोम टासिस काते हैं जिसको यह एक तरह से बहुत ज्यादा किसी के अंदर ब्लड बन जाता है हीमो क्रोम टासिस के कारण भी जो होता है जब ब्लड ज्यादा बन जाता है तो उसमें टेस्टिस के अंदर जो है टेस्टिस्टूरान की कमी होने लगती है औ उसमें जो है टेस्टेस्ट्यूरान का निर्मान सही से नहीं हो पाता है और तीसरा चौथा मैं बता दूँ कि कैंसर है किसी को हुआ है उस समय एकर कीमो ठिरैपी की जाती है कीमो चड़ाया जाता है उसके कान बहुत तेजी से जो है सुक्राडू भी घड़ जाते हैं और टेस तेजी से घड़ता है इसलिए पूर्सों को अपने पार्केट में जो है मोबाइल नहीं रखना चाहिए क्योंकि इसका रेडिजेशन बहुत खतरना को था है जिससे की सुक्राडू भी घड़ते हैं और टेस्टेस्ट्यूरान लेबल भी बहुत तेजी से घड़ता है और प गल्णे तेजी से घड़ते हैं और hap consists फिलेशन बहुत आणे लगते तेजी से घड़ते हैं गहर्ण अगर नहीं घड़ता है तो तो निर्मांड होता है इसलिए पिटिट्ली Google वे निर्माहण कर नहीं से पहुंछता है यहां डिवान यहनितरि संद्ड और और श्रुआएन को हुआए इसे कारणoli से असके कार लिए चायारन Secular तो उसके कारण भी जो है घटने लगता है है और बहुत जदा अगर आपके सरीर की मुटापा य और आ जरेल की तो यह चुए थझा लगता है यहा तो अंड कोस अधार में बहुत से लोगों के सुजन हो जाता है पानी भर जाता है ऐसक आइसे आ epamin तो मैंने बता दिया किन किन कारणों से यह घरता है और टेस्ट इस वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगा तो ज्यादा ज्यादा सेयर कर दीजेगा सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा नमस्कार